किसी भी चीज़ का त्याग करना आपके जीवन में खुशहाली के कई रास्ते खोल सकता है। किसी भी एक चीज़ का दान कर देना आपके जीवन में कितनी खुशहाली को लेके आ सकता है और किसी भी चीज़ को लेट गो कर देना आपके जीवन में कितनी ही इनकमिंग्स बढ़ा सकता है। चौंक गए ना? ये बिल्कुल सच है, ज्योतिष का आजमाया हुआ सच है। आपके समस्याएं जो है ना, यही आपको बता देती हैं कि आपको कौन सी चीज़ का त्याग करना है, कौन सी चीज़ दान करेंगे तो आपकी समस्या ठीक हो जाएगी और कौन सी चीज़ को लेट गो करेंगे कि आपके जीवन में खुशहाली आनी शुरू हो जाएगी। आज का वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज आपकी समस्या के अनुसार आपको दान बताने वाला हूं। आपकी समस्या के अनुसार आपको बताने वाला हूं कि कौन सी चीज़ का त्याग करना है और आपकी समस्या के अनुसार आपको बताने वाला हूं कि कौन सी चीज़ का दान करना, लेट गो करना आपके लिए अच्छा रहने वाला है। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with yogeshsharma में। और दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो कृपया Subscribe जरूर करिए और बेल बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिए, यूं तो जिंदगी चारों तरफ से समस्याओं से घिरी हुई है, लेकिन अगर आपको लगता है ना कि कपल इश्यूज आपके जीवन में बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, मियाँ बीवी के आपस में संबंध जो हैं किसी ना किसी किटपिट की वजह से लगातार खराब हो रहे हैं, तो तीन चीज़ें आपको बता रहा हूँ। एक दान बता रहा हूँ, एक त्याग बता रहा हूँ और एक लेट गो बता रहा हूँ। इन तीनों चीज़ों को आजमाइएगा और 100% आपके कपल इश्यूज जो है ना हील होने शुरू हो जाएंगे। दान किस चीज़ का करना है? इस केस में जो दान करना है ना, आपको दान करना है गुड़ का, आपको दान करना है तांबे का, आपको दान करना है लगातार किसी ना किसी तरह के अनाज का। कौन सा अनाज? जिस एरिया में आप रह रहे हैं वहां पे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला अनाज। जैसे आप साउथ इंडिया में रहते हैं तो चावल ज़्यादा यूज़ होता है, नॉर्थ इंडिया में रहते हैं तो गेहूं ज़्यादा यूज़ होता है। तो जो भी उस जगह का प्रेवलेंट अनाज है उसको दान करते रहना। साथ में गुड़ और तांबा ये रविवार वाले दिन दान करिएगा। कपल इश्यूज जो है ना, इस दान के बाद धीरे धीरे सॉर्ट होने बहुत हद तक शुरू हो जाते हैं। अब यहाँ पे त्याग किस चीज़ का करना है? यहाँ पे त्याग में जो चीज़ आती है, दो तरह की चीज़ें आती हैं। पहली चीज़ आती है, आपको अड़ना नहीं है किसी बात पे, अपनी ईगो का त्याग करना है। नॉर्मली आप सोचते हैं मैं अगर सही भी हूं तो मैं अपनी बात को क्यों छोड़ूं। भाई एक मिनट के लिए कपल इश्यूज में आप एक चीज़ को सोच लीजिए कि जो ईगो होती है ये कपल इश्यूज की किलर होती है। आप सही होते हुए भी अगर अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को या ईगो को एक मोमेंट के लिए त्याग देंगे ना, 20 चीज़ें बिगड़ने से बच जाएंगी। अब लेट गो जो है आपको किस चीज़ की करनी है? जो लेट गो करनी है वो लेट गो आपको करनी है कि पहल कौन करे। किसी भी चीज़ में आपने चीज़ों को सॉर्ट करना है तो पहल करना शुरू करिए। यानी आज मैं astrology, साइकोलॉजी और पर्सनल प्रैक्टिस तीनों चीज़ों का मिक्सचर आपको बता रहा हूं। इसको अप्लाई करेंगे ना, जीवन की कोई समस्या टिकी नहीं रहेगी। अब दूसरे नंबर पे धन की दिक्कतों पे आते हैं, जो दुनिया में सबसे ज्यादा लोगों की परेशानी की वजह बन रहा है।
इन केस आपके जीवन में कर्जा बढ़ता जा रहा है, आपके जीवन से प्रॉस्पेरिटी जो है वो कम होती जा रही है, तो उस चीज में दान किस चीज का किया जाए कि आपके जीवन में प्रॉस्पेरिटी वापस आनी शुरू हो जाए। अब प्रॉस्पेरिटी की कमी कई बार क्या होता है, नौकरी नहीं है उस वजह से खराब है, बिजनेस खराब हो गया उस वजह से प्रॉस्पेरिटी खराब है, आपका पैसा कहीं अटक गया उस वजह से प्रॉस्पेरिटी खराब है, आपके घर में फैमिली मैटर्स कुछ ऐसे हो गए जिसकी वजह से दिक्कतें ऐसी बनी कि प्रॉस्पेरिटी खराब हो गई, या हेल्थ की वजह से प्रॉस्पेरिटी खराब हो गई। प्रॉस्पेरिटी एक, उसके खराब होने की वजहें अनेक, लेकिन यहाँ पे दान भी एक ही बनेगा। दान बनेगा आपको हर शनिवार को सबसे पहले तो काले तिल, नोट कर लीजिएगा इसको, काली मिर्ची और एक जटा नारियल, ये अलग-अलग क्वांटिटीज में। काली मिर्ची कितनी, जितनी एक डिस्पोजेबल कटोरी में आ जाए, और स्पेशली काले तिल कितने, जितने आपकी एक अंजुली में आ जाए उतने किसी भी लिफाफे वगैरह में डाल के, और एक जटा नारियल जो एक नॉर्मल पूजा वाला नारियल होता है, ये तीनों चीज़ें जो हैं किसी भी मंदिर में बड़ी श्रद्धा से रख के आना शुरू करिए। ये जो प्रॉस्पेरिटी की कमी की समस्या है ना, रातों रात नहीं आई है, रातों रात ये जाएगी भी नहीं, लेकिन इस उपाय को करते रहेंगे ना, दो से ढाई महीने में हैरानीजनक परिवर्तन आपको दिखने शुरू हो जाएंगे। अब इसमें लेट गो क्या किया जाए? इसमें लेट गो आपने करना है अपनी फ्रस्ट्रेशंस को, आपने लेट गो करना है कि आपके अंदर जो भी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ रहा है, एक मोमेंट के लिए आपको ये सोचना है कि चाहे समय आपकी फेवर में नहीं है, फिर भी जितने भी लोग आसपास आपको देख रहे हैं, आप उन सब में सबसे सुपीरियर सोल हो। बस थोड़ा सा समय का हेरफेर है, अभी दुनिया आपको देखेगी कि कितनी तेजी से आप राइज कर रहे हो। इस फीलिंग को रोज अपने मन में दोहराइए, लेट गो करिए अपने इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स को। और त्याग किस चीज का करना है? त्याग, मैं बात आपको किताबी लगेगी लेकिन बात यही सच है, किताबों की सारी बातें जो हैं सच ही होती हैं। त्याग आपको करना है आलस का, त्याग आपको करना है कंफर्ट जोन का। अभी चेक कर लीजिए, आपके कंफर्ट जोन में रहने की वजह से, आपके अपनी कैपेसिटी से आधा काम करने की वजह से आपके जीवन में आपकी प्रॉस्पेरिटी की कमी आई है। लगिए ना काम पे, 24 घंटे मिले हुए हैं ना आपको, उसमें से सोना थोड़ा घटाइए, सोचना थोड़ा और घटाइए और काम करना बढ़ाइए। और इसमें काम करना जो है जितना बढ़ाते जाएंगे, ये बीज है जो फसल बनके प्रॉस्पेरिटी के रूप में आपके सामने आने वाला है। और आज जो फैक्ट्स बता रहा हूं ना, ये आजमाए हुए फैक्ट्स हैं, इनको कभी भी आजमा लीजिएगा, ये कभी आज तक फेल नहीं हुए हैं। अब ये मत कहिएगा कि मैं किस्मत वाला नहीं हूं, बहुत किस्मत वाले हैं, किस्मत वाले हैं तो ये टिप्स एंड ट्रिक्स आज आपको मिल रही हैं। अब हम मेन एक और चीज पे आते हैं कि अगर आपकी लाइफ में हेल्थ की खराबी आ रही है या आपके जीवन में, आपके घर में कोई ऐसी खराबी आ रही है जिसमें आपके बच्चे आपके कहने में नहीं हैं या बच्चों के स्वभाव की वजह से आपके जीवन में कोई ना कोई नेगेटिविटी आ रही है, तो आपको दान कौन सा करना चाहिए?
उस केस में जो दान बनता है ना, वो दान बनता है आवारा कुत्तों को भोजन खिलाना। उसमें एक दान बनता है और वो दान बनता है कि किसी भी ऐसी जगह पे जहाँ पे आपको थोड़े मांगने वाले लोग मिल जाएं, उनको सर्दियों के मौसम में कंबल बांटना। ये जो उपाय है ना, हेल्थ से लेके बच्चों तक की सारी समस्याओं का समाधान बन जाता है। अगर आपकी कुंडली इजाज़त दे रही हो ना, तो घर पे कुत्ता पालना भी इस समस्या का एक हल बन जाता है। अब यहाँ पे लेट गो क्या करना है? लेट गो करना है अपने अड़ियलपन को। अड़ियलपन हेल्थ के मामले में कैसा है कि जो रूटीन फॉलो करते आ रहे हैं वही करते रहेंगे और उसमें उम्मीद करेंगे हेल्थ अच्छी हो जाए। नहीं, आपको अपने फिजिशियन, अपने थेरेपिस्ट के अनुसार चलना है और अपने जो भी कंफर्टेबल लाइफस्टाइल है उसको लेट गो करना है। और त्याग किस चीज़ का करना है? त्याग बच्चों के मामले में अपने अड़ियलपन का त्याग करिए। बच्चों की अपनी इंडिविजुअलिटी है, बच्चों की अपनी लाइफ है, आपको इस चीज़ को समझ के चलना है कि बच्चों का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। यानी अपने सुपीरियर होने का, घर में अर्निंग मेंबर होने का, बड़े होने का जो फीलिंग है ना, उसका त्याग करना है। और हेल्थ के मामले में त्याग किस चीज़ का करना है? ऑफ कोर्स ऐसे भोजन का त्याग करना है जो आपको बीमार कर रहा है। और स्पेशली इन चीज़ों को करेंगे ना तो जीवन को एक इतनी अच्छी दिशा बनने वाली है ना। अब आप देखिए कि केवल उपाय करते रहेंगे और जो भी आपका त्याग या लेट गो है उसको नहीं करेंगे ना, आपको मिलने वाले रिजल्ट केवल 30% तक सीमित रहेंगे, 70% तक नतीजे नहीं आएंगे। और कोई एस्ट्रोलॉजर आपको ये कॉम्बिनेशन नहीं बताएगा, क्योंकि कॉम्बिनेशन बताना जो है ना वो क्या करता है, आपको ज़्यादा जल्दी सही करता है। और सही आप बहुत जल्दी सही हो जाएंगे ना तो सीरियसली बहुत सारे लोगों को ये अच्छा भी कम लगेगा। क्यों? क्योंकि दुनिया एक प्रिंसिपल पे चलती है। कोई एस्ट्रोलॉजर आपको नहीं बताएगा। क्यों? क्योंकि कोई आपको astrology अपने फील्ड से हटके इतनी बॉदरेशन नहीं लेता है कि आपको उससे हटके भी कुछ चीज़ें बताई जाएं जो आपके जीवन स्तर को सही करें। तो दोस्तों, ये थी मेरी एक छोटी सी कोशिश कि किस तरह से त्याग, लेट गो जो है आपके जीवन को सही कर सकता है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं तक, बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा।